सर्व धर्मान प्रिटेज्य तमाम धर्मों को रास्तों को छोड़तर मामेकं मेरे एक की शरणम प्रधा मेरे पास आजा दो इहम्ता मैं तुज को सर्व पापे ज्यार तमाम पापों से मोख्शई शिया मी मोख्शते देता हूं नंजाते देता हूं मार शुचा डॉन्टिसाइड गम्मक्र मैं तमाम गुनाओं को माफ कर देता ह। पुरान में गया अल्लाह ला इलाह इलाह वा रहील कयों वो जिन्दा है वो कायं है वो मर नहीं ज़क्ता नहों कोई उसको मार सकता है वही बाग जो गीता में कहीं है अक्सर मुसल्मान इसलाम को फालो कर रहे हैं ना अक्सर हमारे भाई गीतों को फालो कर रहे हैं जाहिर है शास्त्र के विद्व को फालो नहीं कर रहे हैं कि हम लोग भोशिश कर रहे हैं कि इंदुस्तान में अम्न काइम हो सारी चीज़ें खत्म हूँ शान्ती हर तरफ पहले लेकिन हम देख रहे हैं किटनाइबिंग को बरती जा रहे है पुलिस कुछारी परेशान है कानून बना मना करें ठक रही है उनको चेस करते करते ठक रही है लेकिन जराइम बरते जा रहे है जाहिर में कितना भी अच्छा कपड़ा पहले अगर उसका दिल टेज से समंग लित नहीं है टेज नहीं है उसके अंदर वागने चलिए असलाम आलेकुम वर्रह्मत ल्लाह वर्रकत अल्हम्द लिल्लाह रब्लामीन बस्लाथ वस्लाम वर्सूले मुहम्द वाली इस इजलास में उपस्खित और मौझूद सम लिए जरूरी पहलूम के उपर रोशनी डाल देना जरूरी समझता हूँ दुनिया में इंतेशार और आपसी नफरत जनते हैं इसकी वज़ा क्या है इसकी वज़ा ये है कि आदमी धर्म को फॉलू नहीं करता आदमी जब शास्त्र और धर्म को फॉलू नहीं करता फसाद रखा है आपसी इंतिशार रखा है सबसे पहले मैं आपसे एक सवाल करूँगा कि आप मौजूद हैं अगर देखना हो तो कम से कम ऐसे चिम्टी काट करके देखिए कि आप मौजूद है के नहीं डेकाट ने तो कहा था कि भई I think, therefore I am मैं सोचता हूँ, इसलिए मैं हूँ वो क्या करता था वो डाउट्स उसको बहुत होते थे तो उसको जहन को एक टोकरी समझ लिया था उसने उसमें गलत आइडियोज हैं, सही आइडियोज है तो क्या करता था सही और गलत को वो सेब की तरह जो सड़ गये हैं सेब उनको बहार, यह गलत आइडियोज है इस नतीजे पर पहुँचा कि मैं सोचता हूँ, इसलिए मैं हूँ अगर आप हैं, मौजूद हैं तो फिर आपका बनाने वाला कोई होना चाहिए आप ऐसे थोड़ी बन गये हैं आपका बनाने वाला कोई होना चाहिए और चलिए गीता का वो इश्लोक पढ़ लेते हैं कि बनाने वाला कोन अहम सर्वस्य प्रभवः मत्त सर्वं प्रवर्तते इतिमत तौभ जन्ते माम बुधा भावसमन विताहा अहम मैं अहम माम मया महमे मत मम मैं मैं ये पूरी गरदान हुई इसकी तो अहम यानि मैं सर्वस्य हर एक का पूरी काइनात का पूरी यूनिवर्स का प्रभवा reason of creation यानि मैंने ही सबको पैदा किया है और मत्त यानि मुझसे सर्वं सारी चीज़ें प्रवर्तते पैदा होती हैं यानि मैंने हर चीज़ को पैदा किया है अच्छा अगर इसको कोई माल ले तो इति मत्ता इस तरह मत्ता मान कर भजंते माम मेरी अबादत करते हैं कौन बुधा अकल मंद लोग इति मत्ता भजंते माम बुधा भाव समन विता बड़े इخलास के साथ बड़े ताजीम के साथ बड़े भाव के साथ इसका मतलब यह हुआ कि अल्ला को इश्वर को अपना पैदा करने वाला मान कर उसकी पूजा करना उसकी अबादत करना या अकल मंदी की दलील है अगर कोई ऐसा नहीं समदता बेवकूप है वो नादान नहीं वो वो बुधा कमसे को बुध नहीं हो सकता अच्छा चलिए उसने पैदा किया हमको अब हमको पैदा करके छोड़ दिया है नहीं कानून दिया कानून और उस कानून को अगर सब फालो करें तो कानून को फालो नास्त्र विधिमुस्रिज्या वर्तते कामकारतहँ नससिधिमवाप्नोती नसुखम नपरंगतिं। कि जो यह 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 य जाता है अपनी खौाहिश से काम करने वाला शास्त्र के कानून को छोड़ देता है और अप दिल जो कहता हो करता है तो कहता है नससिद्धि मवापनोती तो वो सिद्धिक और प्राप्त नहीं होता उसे नजात नहीं मिलती नसुखम और ना सुख प्राप्त होता है न परंगत गति के माने मकाम और प्रम माने आला आला मकाम यानि जन्नत नहीं मिलती उसको और इसी तरह उसको सुख प्राप्त नहीं होता और उसे सिद्धी प्राप्त नहीं होती क्यों इसलिए कि उसने शास्त्र के विधिको कानूं को फॉलो नहीं गिया अब कामकारता आदमी हो जाए और ग्यान हो कहता है मेरे पास ग्यान है इल्म है मेरे पास इल्म है लेकिन आदमी इल्म के बाद यही है पूरी दुनिया में इल्म है मगर इल्म के बावजूद ग्यान के बावजूद आदमी अपने दिल से अपनी मर्जी से काम करता है प्यारी बात कही गए देखे इस लोग देखे धूमेना विरियते वहनी ही यथा दर्शो मले नचा यथोल बेना विरित्व गर्भा तथा तेने दमा विरितम क्या बात कहते है कहते हैं कि जिस तरह आईने पर शीशे के उपर अगर गर्द आ जाए मल आ जाए तो शीशे में अपनी सूरत साफ दिखाई ने दिती आईना गंदा हो जाता है इसी तरह जिस तरह बच्चे को उसका उल्ब कहा गर्ब बच्चेदानी उसको घेरे रहती है इस तरह और जैसे आग को धूम अगनी को वहनी वहनी की बाहने होता है अगनी तो अगनी को जिस तरह धूआ धूम धूम जिस तरही के से घेरे रहता है आग को और आग दिखाई ने देती जिस तरह बच्चे को उल्ब घेरे रहता है इसी तरीके से आईने को मल घेरे रहता है अगर आदमी के पास इल्म है मगर वो अपनी मर्जी से काम करता है तो ये काम, ये उसकी मर्जी ये उसके जान को ढप लेती है अब जब जान ढप गया तो क्या बोलेगा हो क्या करेगा उल्टा बल्टाई करने वाला हो इसलिए कि उसके पर जान नहीं है जान ढख गए उसका खौईश की वज़स यह क्या वाद करी है क्या वाद किस धर्म में कहा गया है कि भई एक आदमी दूसरे से नफरत करे एक आदमी दूसरे को मारे ये ना तो इसलाम में है और ना तो गीता में है चलिए पढ़ लेते हूँ इतनी प्यारी बात कहीगी है कहते है अहिंसा अपने हाथ पैर और जबान से किसी को तकलीब पहुचाना अहिंसा ये नहीं होना चाहिए और सत्यम हमेशा आदमी को सच बोलना चाहिए अक्रोधा आदमी के अंदर क्रोध नहीं होना चाहिए अक्रोधा क्रोध नहीं होना चाहिए और त्यागश त्याग होना चाहिए कि अगर उसे जरूरत पढ़ रही हो अपनी भाई के लिए वो चीछ छोड़ दे और शान्ती इसलाम का नाम ही शान्ती इसलाम is equal to शान्ती न अक्सर मुसल्मान इसलाम को फालो कर रहे हैं न अक्सर हमारे भाई गीताओं को फालो कर रहे हैं जाहिर है शास्त्र के विद्व को फालो नहीं कर रहे हैं अब यहाँ क्या क्या है पैशुन का मतलब होता है गीबत यानि आदमी अपने भाई की पीठ पीछे बुराई करे अपैशुन और अपैशुन ऐसा नहीं होना चाहिए गीबत नहीं होनी चाहिए डया हु तेशू तमाम चीज़ों में दुनिया के तमाम इन्सानों के लिए के परती डया होने चीज़ डया भूतेशू वलो लुक्तम अदमी कहता है कि यह चीज़ मुझे मिल जाए अरे यह चीज़ मुझे नहीं मिली अब इस तराप की वज़े से किया चीज मुझे मिली नहीं इसके लिए वो हर जायज नाजायज तरीका इसको कहते हैं अलो लुक्तम ये नहीं होना चाहिए और हिरीर चापलम हिरीर हिरीर का मतलब हाया लज्जा बताई या लज्जा का हैं लड़कियों को देखिए अप कहा लज्जा है लड़कों को हमारे देखिए लज्जा का है उनके अंदर हिरीर का है उनके नहीं हिरीर का है लज्जा का है लज्जा खत्म हो गई है और हदीस में प्रोफिट मुहम्म्द صلی اللہ علم में फर्माया इजा लम तस्ताही फस्ना माशिफ अगर तुम्हारे अंदर हया नहीं है तो जो चाहे करो तो आदमी जो चाहे वो करता है जब उसके अंदर हया नहीं रहती लज्जा नहीं रहती तो गोया कि काम कारता आदमी जब हो जाता है तो समझो उसके अंदर लज्जा नहीं रहती है शर्म नहीं रहती है उचो चाहे करता है तो यहाद आखो दया की तालिम दी गए इसलाम में तो यही बात कही गई है कि हर एक के तहीं दया होनी चाहिए अहिंसा का सकती से रत करता है सकती से रोकता है रिफ्यूट करता है यहाँ तक के प्रोफिट मुहमद ص.A.S. के पास कुछ यहूधी आए और उन्होंने कहा अस्साम अलेकुम कहते अस्साम अलेकुम का मतलब होता पीस बी अपन यू आपके उपर सलामति हो लेकिन अगर कहा ज़िए अस्साम अलेकुम ल्म लो या अगर अलक कर दीजिए तैस्साम अलएकुम on you याईनि या तेरी मौत हो तो उन्हांने क्या का अस्साम अलएकोm अस्साम अलेकुम यानि लाम नहीं पुझा और आझ भी क्या है एक मुसल्मान दूसरे मुसल्मान से मिलता है उसको क्या मालूब बस्सलाम अलेकुम किया मत्लब ऑता? सलामति का मतलब या हुआ आपको सलाम किया मतलब या हुआ मेरी तरफ से तू बेफिकर रहे मेरी तरफ से तुझे तकलिफ होने वाली नहीं है यहां आदrical comments आदमी दूससे सलाम करता मशीन से एक मशीन बोलती असलाम आलेकुं दूसरी मशीन के दिवालेकुं से चले गए लिए न वह सलाम आलेकुं मतलब जम्जाब और असलाम आलेकुं तो देखो अहिंसा सत्तेमक्रोधा त्याग स्चांति रपेशुनम दयाभूतेश वलू लुपतम मारदमं हीरी रचापल देखिये, यहाँ पर, मार दमम नर्मी होनी चाहईए, यही बात, अबाता है इनालाह रफिक, अल्लाह नर्म है यहिभर रिफ्का नर्मी को पसंद करता है एक इंसान दूसरे इंसान के साथ नर्मी करें ये तो हदीष में है और गीता के इसे श्लोक के अंदर मौजूद है एक दूसरे के साथ नरमी परतना एक दूसरे के साथ दया का भाव होना मैंने बताया नहीं कि फसाद कहा होता है जब आदमी शास्त्र के बीद को फालू नहीं करता है शास्त्र के कानूं को फालू नहीं करता है अब जाहिर है कि काम मौजूद है अब ये काम क्या करता है ग्यान को ढख लेता है जिस तरह धुआ आग को ढख लेता है और जिस तरह बच्चे को गर्ब घेर लेता है ढख लेता है और जिस तरीके से मल गर्दो गुबाराईने को ढख लेते हैं ऐसे ही आदमी के ग्यान को उसका काम, आदमी के ग्यान को उसका काम घेर लेता है कहता है मेरे पास इलम है, कैसे साइंस ने बड़े तरक्य कर लिया मैं तो कहता हूँ के रेप के केसिस, मर्डर के केसिस, किड्नेपिंग के केसिस हमने बच्पन में सुना भी नहीं तकि ऐसा कुछ होता है गाउं में सीधे साथे लोग werden थे यूछ सर्ह समहबत करते बड़ी तरक्पी हो रही है अरे तरक्पी हो रही है यह ग्यान जो हो रहा है ग्यान हम उड़ रहे हैं कहां अस्मा अरे ग्यान تمहारे पास है लेकिन ग्यान को काम ने घेर रखा है ना अब काम जब घेर ने घ्यान को तो ग्यान तो छुप गया ना क्या काम उपर आ गया और काम जब आ जाए तो सुक तो परापत होता नहीं जैसा कि श्लोक में कहा गया मैं बेसिकली संस्किर्ट का इस्टूलेंट हूँ मैं संस्किर्ट का इस्टूलेंट हूँ मैं संस्किर्ट का ग्रेमर बहुत अच्छा है मैंने काली दास को पढ़ा है बहुत सारे अधीब लोगों को पढ़ा है और यह सब के बसका रोग नहीं है बहुत ही मुश्किल जबान ह बहुत मुश्किल की अच्छी बांद के लिए 2014 एगे लिए 24 हैं 20 स्शिलिंक के लिए 24 अनफू सक के लिए मेसकुलीम फ्यमिनिन नुटर हर एक के लिए 24 नुख़ तो आदा-हाक की आवाज सब्सक्राइब बने किसके कितनी एलत हैं और का के का म का झा हूं का आंडाए हैं का धभी हम के बे इसले आप एक कस दि लुए के एक उन्सक्षे क से कुछा भशा है का झेंके यह सकते आप अटव dal जा दुए हैं यहा उसक्ताव कुछा किसका कं क्न के जुए हैं तो सर्व धर्मान परितेज्ये तमाम धर्मों को रास्तों को छोड़ कर मा में कम मेरे एक की शर्णम वरज़ा वरज़ा का मतलब उत रहं तो प्रोसीड, टू गो मेरे शर्णमें आजा, तो कम, कम चुमी मे पास आजा, तो अहम त़ा, मैं तुझको सर्व पापे भ्या तमाम पापों से मोखश यशिया मैं मोखश दे देता हूँ नजाद दे देता हूँ मार्शी चाड़ डॉंट बिसाइड घम मत कर मैं तमाम गुनाहों को माफ़ कर देता हूँ तो यह लोग हैं धर्म के बारे में कुछ मालूमात नहीं है माहमत होनी चाहिए एक महबत होनी चाहिए एक शांदार भाव होना चाहिए ताकि हमारे देश को तरक्की हो नफरतों से देश तरक्की ने करेगा यह बात याद रखिया आपस में महबतें पाइदा कीजिए देश को तरक्की पर ले जाएगे देश को तरक्ट पर ले जाने के लिए जरूरी है कि तमाम धर्म जो है मौझूद एक दूसरे के धर्मों का हित्राम करें और दूसरे से महबब करें मुँ में जबाना है फलाँ ट्रेडिस्ट है फलाँ ट्रेडिस्ट है कैसे तर इसका क्या मतलब है इसके क्या मतलब है बताईए तो यहां तो कुरान मना करता है वो सामु अलेकुम को बात करें तुम्हारे उपर मौत डेथ भी अपन यू तो नभी ने का वा अलेकुम ये भी ने का कि तुम्हारे उपर मौत हो वा अलेकुम अपॉन यू ये वो नाम भी नहीं लिया आपने क्या डेथ नाम नहीं लिया अच्छा लेकिन उनकी बीवी खड़ी थी उन्हें देखे मेरा शहर तो कुछ नहीं बोला है मैं बोल लेती हूँ उन्हें का वालेकुम उस्साम तेरे उपर लानत हो तेरे का कि महलन या आईशा ठेरो तेक इजी आराम से आराम से इया का वल उन्हें तशद्द से बचो उन्हें का बेन ही माना हिंसा होता है उन्हें इस इकूल टो हिंसा का गया इया का वल उन्हें इयाक वलुन्फा तशदुत से बचो हिंसा से बचो जबान का गया इस हदिए से बचो हिंसा से बचो वो अगर बुरा कह रहा है तो जरूरी नहीं कि अपनी जबान तुम खराप करो जबान पर कंट्रोल करने वाली बात है हम को जिसने पैदा किया है चानते हैं जुन्ता के अंदर देख लिया जाए वो कैसा है कहते हैं कि वो अविनाशी है नाश नहीं होता हो जो नाश हो जाए तो कभी वीश्वर नहीं हो सकता अविनाशी तत्विद्दी उसको समझ अविनाशी है वो नाश नहीं होता जो नाश हो जाए वो इस वर नहीं होता अच्छा इस पूरे युनिवर्स को वो घेरे हो है इस युनिवर्स में नहीं है वो युनिवर्स के बाहर है वो अगर अंदर आ जाए तो वीश्वर का है वो घेरे हो है ततम है भेरे हुए अब यह है यह चीज जिस में हैंट कच्छफ हैंट कच्छफ को हम ऊपर कर देते हैं अब है इस उपर यह नीचे केसे आजाएगा उपर है ततम धेरी हुए चीज ऊपर होती यह अंदर नहीं होती हो तो एंसर्वमिदम्ततम तमाम को मैंने घेर रखा है और विनाशमवियसियास्या वो तो विनाश कोई नाश नहीं होता और अगर कोई उसको नाश करना चाहे तो नकश्चित करतु मरहते उसको कोई भी नाश करने के लायक नहीं है पुरान में कहा गया अल्दा ला इला है वो जिन्दा है वो कायम है वो मरनाई ज़्टान और कोई उसको मार सकता है वही बाद जिगीता में कही लिए है ऐज़ किक उधिनल कि यए और कहा गया मेरे दोरा ये पूरी कि पूरी युनिवर्स गेरी हुई है जगत पुरा पुरा गेरा हुआ है और अब्यक्त हूं मैं आप कैसे वैक्त हूं आप कैसे वैक्त हूं ये वैक्त क्यों को आपको का जाजा आप दिखाई देते इस वज़े состав को पर encryption यहां का अका जिस अगर इस ऩो व्यक्ति बना दिया जाए तो एश्वर कहा रहे गई वो तो कहता हा अव्यक्ति वो ँभ्यक्ति अगयर में ध़ए नहीं naciónlaud में देखा क्राण में धिता मैं और छेय। उसे आखें नहीं देख सकती वह अंसीन है अगर उसको ब्यक्त बना दिया जाए कि यह इश्वर है तो कैसे हो जाए तो ब्यक्त हो गया है तो मयाततमिदं सर्वं जगदव ब्यक्त अब्यक्त मूरतिना मतस्थानी सर्व भूतानी तमाम चीज़े मुझसे हैं और मैं चमने और आहम मैं तेशु अवस्थित हा मैं उसमें इस्थित नहीं हूं गईनाथ के मैं उसमें इस्थित नहीं हूं थेशु नहीं या लेक् ती तहां गे, O plus A is equal to वा, तेशववस्तितहा मैं उस्हे इस्तित नहीं हूं मैं काइना के बार हूं सारी चीज़ मुझसे है और मैं उन्में इस्तित नहीं हूं मया कतमिदान सर्वम जगदव्यक्त ये मूरुतिन Mr. मत स्थानी सर्वह भूतानी मैं उसमें इस्थित नहीं हुए अच्छा और मैं अभी नाशी हूँ मुझे कोई नाशी नहीं कर सकता तो अब क्या करना अब क्या करना एक की पूजा करना कैसे मन मना भव मद भगता हा मध्याजी माम नमस कुरू मामे वैश्यसि सत्यमते प्रति जाने प्रियोसी में मन मना भव मन मन का मतलब हो था मन में मनन करना थिले थिले बोलना ए इश्वर मेरे उपर रही है ए इश्वर में प्रिशांस उसको कहते है मन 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 करना उसको अरभी में कहते है मौनाजाद उर्दू में कहते है सरगोशी अंग्रिजी में कहते है विस्प विस्परिंग करना धीरे बीरे अल्ला से बात करना है ऐसा है तो मन मना भावा- केते हैं भाव माने बन केते हैं मेहमान देवो मेन मनां भव मन में मनं करने वालाम उसे कुऩे चुके जुके बाते वाला नहीं है लि्याद ईश्वन ने नुनको तुमको तुमारे मेरा याजी अबादत करने वाला पूजा करने वाला यज करने वाला यग यग करने वाला मद्याजी मेरा यग करने वाला मेरी अबादत करने वाला माम नमश्कुरू मुझको नमश्कार करो तो अगर ऐसा हो तो मैं तुमको प्राप्ठ हूँगा मामे वैशियसि सत्यम और सच कहता हूँ ते तुझसे प्रति जाने प्रति ग्या करता हूँ प्रियो सुबे तुम मेरे महबू हो तुम मेरे महबू हो प्रिये हो तुम अगर तुम मेरी इबादत करते हो और मुझसे मांगते हो अच्छा क्या-क्या उससे कहना चाहिए वो भी देख लेते हैं यद करोशी यद शनाशी यद जुहोशी ददासियत यद तपस्यसि कौन्तेया तत्कुरुश्वमदर्पनम खावाते हैं यद करोशी जो तुम अमल करते हो एक्शन करते हो तुम कोई भी अमल यद करोशी यद शनाशी जो तुम खाते हो तुम खाते हो तुम खाते हो यद ज झो तुम हवन करते हो जो तुम कुर्बानी करते हो ददासित जिसको तुम देते हो अपने हाथ से ख्यरात करते हो यह तपस्यसी जो तुम तपस्या करते हो ँई अर जून ऑम्य टकुरुश्वमधर पनम यह सारी चीजह irrigation मेरे होना चाहिए अब पता नहीं किन-किन को आरपन किया जा रहा है खबरों पे लोग ले जा करके क्या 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 सारी चीज़े खाने की चीज़े जो आप कह रहे हैं जो आप कर रहे हैं जो आप कुर्बानी दे रहे हैं इश्वर कह र जो तुम खाते हो, जो तुम कुर्बानी देते हो, जो तुम तपस्या करते हो, और जो तुम हातों से खायरात करते हो, तत कुरुश्व मदर पनम, तो ये सा मेरे अर्पन करो, मेरे अर्पन होना चाहिए, ये कहते हैं, सच्चा याजी, सच्चा योगी, और सच्चा इश्वर का मानने वाला मैं हैरत में है कि आदमी सिर्फ मैटीरियल है कोई चीज है किसकी वज़े से हम चल लए ये निकल जाती है तो फिर आदमे मैटीरियल हो जाता है इसका मतलब यह हुआ कि सिर्फ मैटीरियल ने अंदर कुछ और है तो सिर्व मैतिरियल को अपर खाओ लूटो किसी आप घसब कर लो किसी का चुरा लो किसी का उपर डंडा मार करके उसों कुछ हासिल कर लो लो अंदर जा रहा है बदन बढ़ रहा है लेकिन रूह आत्मा यह यह तो खतम हो जाता है गल जाता है सतम हो जाता है मिट जाता है मिट्टी हो जाता है मिट्टी का है लेकिन एक चीज़ है ये एनम वे तिहंतारम यश्चैनम अन्यते हतम उभवतवन विजानीतहा नायम हंतिनहन्यते ये एनम ये एनम जो इसको ये समझता है आत्मा को कि ये मारती है समझता कि ये मरती है तो उभव तो नभी जानी तहा तो दोनों नहीं जानते है दोनों को मालूम नहीं है कि ऐसा होता है नायम हंति नहन्यते नहीं मारती नहीं मारी जाती है और इसकी तश्रीह आगे नैनम छिंदंति शस्त्राणी नैनम दहति पावक हा न चैनम क्लेदयं त्याप हा न शोशयति मारुत हा मारुत माने हवा और पावक माने आब और आब माने पानी आप माने पानी तो कहते हैं नैनम न इसको छिंदंति शस्त्राणी शस्त्रम शस्त्रे शस्त्राणी एक शस्त्र, दो शस्त्र, कई शस्त्र, इसको शस्त्र नहीं काट सकते, छित माने काटना, छिद, छिद माने काटना, छिंदन्ति, भवती भवता भवता भवत, भवामी भवावा भवामा, वो होता है, वो दोनों होते, वो सब होते, तू होता है, तुम दोनों होते, तुम सकते न साण जला सकती है यह जो आन पानी को सकता है यह को कि इस सुखते हैं पानी रखने काँ हवा चलती रहती है मारुत मुंत मानवा हर जिसको शस्त्र नहीं काड़ सकते पानी भिगो नहीं सकता आग जला नहीं सकता उसके ओपर तो कोई मेहनत ही नहीं कर रहा है यह मिटने वारी चीज तो पर सारी महनत हो रही है सारी तूकर गडाई सारी बढ़माशियां सिर्फ आपसी माइटेरियल को पालने के लिए एक दिन गल जाने वाजिया अफसुस है ये बुधा हैं ये अकलमंद हैं ये तो पागल लोग हैं ये तो पागल लोग हैं जो मिटने वाली चिज़ गलजानी वाले चीज़ को पर मेनद करते है रूह क्या चाहती है आत्मा क्या चाहती है आत्मा क्या चाहती है आत्मा को पर को आत्मा परेशान है अंगा आत्मा चाहती है कि एक को दूसरे से महपत आत्मा चाहती है कि एक दूसरे से नफर आत्मा ये चाहती है कि अरे भी खाना खाली है तो पेड़ भर गया material पुरसुकून हो गया लेकिन आत्मा परेशान है आत्मा जब अपना रिष्टा अपना तालुक अपना रिलेशन इश्वर से नहीं जोड़ती परेशान लेड़ी जरूरत है कि इश्वर से और किसी सादू ने बहुत अच्छा का कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हिंदुस्तान में अम्न कायम हो सारी चीज़ें खत्म हूँ शान्ती हर तरफ फैले लेकिन हम देख रहे हैं किड्नैपिंग बहुत बढ़ती जा रही है पुलिस बचारी परेशान है कानून बना बना करें कि ठख रही है उनको चेस करते करते ठख रही है लेकिन जराइम बढ़ते जा रहे हैं क्यों इसी वज़े से किसी सादू ने कहा और बहुत अच्छा कहा कि कानून को दस्तूर को रूहानियत के साथ इश्वर के साथ जोड़ा जाए जरूरी हो ठीक है चानून रूहानियत को जोड़ दिया जाए ताकि आदमेक तरफ जोड़ से डरे कानून से को मुझा करें हमारा जो कानून है एँछे इश्वर को भी इस लिए कि कानून हमारे जाहिर की तद्रीभ के लिए उसको देखने के लिए अगर ऐसा करेगा तो डंद खाएगा अगर ऐसा करेगा तो टांग दिया जाएगा लेकिन रूह की लिए क्या है रूह की लिए क्या है तेहादा तनहाई में आद्मी हो भी गलत सोच रहा है कानून हमारा क्या कर ले भी हम गलत सोच रहा है हमारे ख्यालात हमारे दिल में ये तमन्ना आ रही है हमारे दिल में ये चीज़ है कानून क्या करने का यहां अब इश्वर आता है गलत मत सोच गलत मत सोच इसलिए कि आदमी करता है आदमी बोलता है उसके पीछे जो चीज़ होती है वो आदमी का अंदरूनी होता है तो तेजह बोलते हैं तेजह वह नहीं होता हुए एक इश्लोग भी है तेजजचमाद युटी शवचम अध्डोहो मानीता सब्सकुद्धा उसमें तेजह बोले गया तेजह प्रकाश पर जिने भी कुवाइं के बारे में कहा जाते हैं कि आस्मांश में पर GOण जो को जो प्रका्स पर नंतर जब कर आ्दमी नहीं होता आदमी शखी नहीं होता है जाहर में कितना एकशा कपड़ा पहले अगर उसका दिल नहीं नहीं है उसके अंदर आदमी पाक होना । तहाव माने तो धायरिय होना, सब्रहोना, किसी के पर सब्रहैं, मामूली सम्हेजिप होना होना, एक दूसरे के तई requests काफी का भाव होना वई हमसे कोई गलती हो आप माफ कर दीए आप से कोई गलती हो गए मेरा फ़र्ज बनता है कि मैं माफ कर दीए ये तमाम चीज़ें हैं जो आप लेकर चलेंगे तो एक सोसाइटी अच्छी सोसाइटी बन जाएगी और एक देश हर कदम पर परक्ति करेगा तो कपड़ा पहनने से आदमी अच्छा नहीं बता तेज होना अंदर अंदर उँ आदमी का बातिन आदमी का ये पाक होना ये अच्छा होना ये ज़रूरी है और बहुत ज़रूरी तो प्रकाश की बात करते हैं एक इश्लोक पढ़के बात करता हूं केते हैं यदा दित्य गतम ते जहा यदा दित्य गतम ते जहा यगद भाशयते अखिलम यचंद्रमसि यचागनव कते जो विधिमामकम क्या बात किञा यदा दित्य गतम ते जहा यदा ये जो आदित्य प्रकाश है जो जगद भाशयते अखिलम इस कुंप्लीटली जो मुकम्ल तोर से पुरे जगद को भाश्यते रोशन करता है वो और यह चंद्रमसी यह चंद्रमा में यह चाग नव अगनी के अंदर आग में जो तेज है तक तेजो विधिमा मकम तो उस तेज को तू समझ की मेरा है अब देखो लोग रोश्री की पूजा कर रहे हैं अब मैं यह कहूं इस तो कहा कि यह सारी चीज़ेनी जो प्रकाश मेरा है तो जो माइन है वो अलग है और जो तेज है वो अलग है कहता है कि यह सम्मेरा है मेरा दिया हुआ है यह प्रकाश तुम्हारे उपर भी होना चाहिए यह प्रकाश तुम्हारे अंदर भी होना चाहिए कपड़े अगर जब फटे पुराने हों लेकिन आदमी का तेज आदमी के दिल में प्रकाश हो तो फटा हुआ कपड़ा कोई माना नहीं रखता है तो आज इस स्टेज से हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि देश की तरकी के लिए और एक समाच को बेहतर समाच बनाने के लिए जरूरी है कि तमाम बरादराने वतन, मुस्लिम, गयर मुस्लिम, सब एक दूसरे के तई अच्छा भाव रखें, इखलास रखें, महबत रखें, न लिए की नफरतों से कोई मसला हल होने वाला नहीं है, तकरार से कोई मसला हल होने वाला नहीं है, महबतों की फजा काईम करो, महबतों की फजा काईम करो, एक दूसरे से महबतों का बरताओ करके, हुसन सलूक करके, एक सोसाइटी को अच्छी सोसाइटी बने, एक समाच को अ कहीं भी ऐसा तीज़ को उनके अंदर कट जाएं मगर बिकें नहीं है एक सिवा में जाएं इंडिया को ऐसे लोगों की जरूए है हमारे देश को ऐसे लोगों की जरूए है जैसे पुली सॉफिसर की जरूए है आइसे नेधाओं की जरूए जो दूसरों के लिए अपना सबकुछ कुर्बान कर देचो लोग तुम्हारी कितनी इस्ज महब्ब्ब करते हैं देश्डी क्या बनाएगा देश्डी तो इश्वर बनाता है कहते हम अपनी किस्मत के खुद मेहमार हैं गलत है यह किस्मत इश्वर बनाता है और बच्पन जवानी बुरहापा उसके बात क्या है अगर इस्टोरी इस गुइंग टो फिनिश कानी खत्म होने मिटी हो जाने वा आएंगी नफरते मेंसे में खुद बखुद सब अपनी जिम्मेदारी महसूस करने लगें नफरते मेंसे भी खत्म हो जाएंगी अल्लह तबार्क और ताला हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफिक अता फर्माएं वा आखरो दावाना आने लहम्दुलिल्ह रब्लालम पॉर जाएंगी।